हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में आप लोग देखेंगे फुटबॉल से रिलेटेड पार्ट टू में 56 से 103 तक जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो सभी क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल के मैदान की लंबाई कितनी होती है? तो इसकी जो लंबाई होती है 100 से 130 यार्ड होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, फुटबॉल के मैदान की चौड़ाई कितनी होती है? जो चौड़ाई होती है 50 से 100 यार्ड होती है। क्वेश्चन को अच्छे से हेडफोन लगाइएगा और पढ़ते जाइएगा। अब आप लोग जो भी काम करते हैं, चाहे तो आप जॉब करते हो, चाहे तो आप टीचिंग करते हो किसी इंस्टीट्यूट में कहीं पे पढ़ाते हो, या फिर आप हाउस वाइफ हो, या फिर आप सिर्फ और सिर्फ कंपटीशन की तैयारी करते हैं, तो सिर्फ और सिर्फ फोकस आपका होना चाहिए पढ़ाई पर। ये ध्यान रखिए, क्योंकि जो सिर्फ और सिर्फ आप पढ़ाई करेंगे तो आपका जो पढ़ने के प्रति रुझान होता है वो बढ़ता जाएगा और एग्ज़ाम जो आपका कंडक्ट होना है उस डेट में आप अच्छे से अच्छे मार्क्स गेन कर सकेंगे। तो देखते हैं 58 में क्या होता है सही उत्तर। फुटबॉल के मैदान के लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो 58 यहाँ पे हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे 5 इंच के साथ रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मैच में फुटबॉल के फील्ड की लंबाई व चौड़ाई कितनी निर्धारित की गई है? तो यह जो निर्धारित की गई है 120 यार्ड गुणे 80 यार्ड होगा। क्वेश्चन नंबर 60 है, फुटबॉल के मध्य वृत्त का अर्ध व्यास कितना होता है? तो यह कितना होता है, ये आप देखिएगा 10 गज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, 61 नंबर है, फुटबॉल का गोल क्षेत्र कितना होता है? तो ये होता है 20 गुणे 6 गज। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, फुटबॉल में पेनाल्टी का क्षेत्र कितना होता है? तो यहाँ पे आप लोग कर लीजिएगा 44 गुणे अट्ठारह गज। ये क्वेश्चन थोड़ा सा टाइप हो गया है लेकिन ऑप्शन अलग है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 63 फुटबॉल में पेनाल्टी क्षेत्र कितना होता है? तो यह होता है चवालीस गुणे अट्ठारह गज, वही क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 64 नंबर का, फुटबॉल में पेनाल्टी आर्क का अर्ध व्यास कितना होता है? तो अर्ध व्यास जो होता है ये होता है आपका 10 गज। क्वेश्चन नंबर है 65, फुटबॉल में पेनाल्टी स्पॉट कितनी दूरी पर होता है? तो ये होता है आपका 12 गज की दूरी पर। 66 नंबर के क्वेश्चन पर मूव करते हैं, फुटबॉल के गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? तो ये 8 फीट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 67 है, फुटबॉल के गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो इसकी जो चौड़ाई होती है 8 गज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, फुटबॉल के गोल पोस्ट का व्यास कितना होता है? तो व्यास जो होता है ये 5 इंच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69, विश्व फुटबॉल संघ की स्थापना कब हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 21 मई उन्नीस सौ चार को हुई। सत्तर नंबर का क्वेश्चन है, विश्व फुटबॉल संघ का मुख्यालय कहाँ है? तो सत्तर नंबर है ये मुख्यालय ज्यूरिख के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकहत्तर नंबर का, विश्व फुटबॉल संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो ये जो अध्यक्ष हैं गुरीन है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, भारतीय फुटबॉल संघ की स्थापना कब हुई थी? 1937 शिमला के साथ में रिलेट करेगा। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, अच्छे से रीड करिएगा तभी आंसर टिक करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक खेलों में फुटबॉल को कब शामिल किया गया था? तो इसको जो शामिल किया गया था 1908 लंदन के साथ में रिलेट करेगा। 74 नंबर का क्वेश्चन है, भारतीय फुटबॉल संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल को एशियाई खेलों में कब शामिल किया गया? तो इसको जो शामिल किया गया था उन्नीस सौ इक्यावन नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है 76, फुटबॉल की भारत में पहली प्रतियोगिता कब आयोजित की गई? तो इसकी जो पहली प्रतियोगिता आयोजित की गई थी 1888 शिमला होगा इसका सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, भारत की सबसे प्राचीन फुटबॉल प्रतियोगिता कौन सी है? तो ये हो जाएगा डूरंड कप, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 78, फुटबॉल का प्रथम विश्व कप कब आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया था 1930 और 25 क्वेश्चन मान के चलिएगा, मिनिमम 15 से 20 की एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से गेम से आएंगे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79, फुटबॉल का प्रथम विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया था? तो इसका जो आयोजन हुआ था ये हुआ था आपका डी ऑप्शन जो शो हो रहा है मोंटेवीडियो उरुग्वे। ये ध्यान रखिएगा, पहला जो इनका प्लेस लिखा है उरुग्वे ना देकर ये दे दिया जाए तब भी आपको सही टिक लगाना है। 80 नंबर के क्वेश्चन पर देखते हैं क्या है, विश्व फुटबॉल यानी विश्व कप फुटबॉल को पहले किस नाम से पुकारा जाता था? तो इसको जूलियस रिमेट ट्रॉफी के नाम से पुकारते थे। क्वेश्चन नंबर है 81, फुटबॉल का प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस खिलाड़ी ने प्राप्त किया था? तो ये जो प्राप्त किया पीके बनर्जी ने प्राप्त किया था। 82 है, विश्व की प्रथम प्रतियोगिता कौन सी है? तो विश्व की जो प्रथम प्रतियोगिता है एफ ए एच है, ए ऑप्शन राइट आंसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, फुटबॉल में प्रथम अर्जुन पुरस्कार किस सन में दिया गया? तो प्रथम अर्जुन पुरस्कार 1961 में दिया गया। 84 नंबर है, फुटबॉल में सबसे पहले द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने जीता? तो ये जीता था सैयद नईमुद्दीन ने। पचासी नंबर पर मूव करते हैं, फुटबॉल में प्रथम द्रोणाचार्य पुरस्कार किस सन में दिया गया? तो ये दिया गया 1990 में, सन ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, 86, फुटबॉल की राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो इसका जो नाम है संतोष ट्रॉफी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्या है? जूनियर राष्ट्रीय फुटबॉल ट्रॉफी का क्या नाम है? तो इस ट्रॉफी का जो नाम है डॉक्टर बीसी राय ट्रॉफी है। क्वेश्चन नंबर है 88 राष्ट्रीय सब जूनियर फुटबॉल प्रतियोगिता का क्या नाम है? तो इसका जो नाम है यह है आपका मीर इकबाल हुसैन ट्रॉफी। 89 नंबर का क्वेश्चन है, अंतर विद्यालय फुटबॉल ट्रॉफी का क्या नाम है? तो ये है सुब्रतो ट्रॉफी। क्वेश्चन नंबर 90 है, राष्ट्रीय महिला फुटबॉल प्रतियोगिता कौन सी है? यह प्रतियोगिता है बेगम हजरत महल ट्रॉफी। 91 पर मूव करते हैं, भारत के फुटबॉल के स्टेडियम का नाम बताइएगा। यहाँ पे मिलान से रिलेटेड है तो कौन सा सही होगा? सॉल्ट लेक स्टेडियम कोलकाता से रिलेट करेगा, जे एल नेहरू दिल्ली से रिलेट करेगा, अंबेडकर स्टेडियम दिल्ली उपरोक्त सभी के साथ में रिलेट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, निम्न में से कौन सा फुटबॉल स्टेडियम रिलेट करेगा बताइएगा जल्दी से। लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम हैदराबाद और पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला, यानी सी ऑप्शन सही होता है। क्वेश्चन नंबर है 93, very very most important. Football की परिधि कितनी होती है? तो इसकी जो परिधि होती है अड़सठ से 70 सेंटीमीटर होती है। 94 नंबर है, फुटबॉल के मैदान में लगे झंडे की ऊंचाई कितनी होती है? तो इसकी जो ऊंचाई होती है पाँच पाँच फीट होती है। क्वेश्चन नंबर है 95, सबसे अधिक बार किसने जीता है फीफा का विश्व कप? तो ये ब्राजील हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 96, फीफा कप ट्रॉफी का भार कितना होता है? इसका जो भार होता है वन पॉइंट एक मिनट six point one seven five होगा। ये आपको हमने प्रैक्टिस सेट में भी क्वेश्चन दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 97 है, फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी की ऊंचाई कितनी होती है? तो ये होती है 36.8 सेंटीमीटर। 98 है, 2014 का फीफा वर्ल्ड कप कहां पर आयोजित हुआ? तो ये जो आयोजित हुआ था ब्राजील में आयोजित हुआ था। सी ऑप्शन सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, फुटबॉल वर्ल्ड कप प्रतियोगिता कब से आयोजित की गई थी? 1930 से आयोजित हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम फुटबॉल वर्ल्ड कप किस देश में आयोजित हुआ? तो ये उरुग्वे में आयोजित हुआ था। रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल में कुल कितने नियम होते हैं? मोस्ट कंफ्यूजिंग क्वेश्चन और आ सकता है इस बार के पेपर में। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका 18, ठीक है। जो कुल नियम होंगे ये आपको हमने कम से कम 10 से 20 बार क्वेश्चन कराया है। अगर आप शुरुआत से चैनल पर जुड़े हुए होंगे, कम्युनिटी पर भी दिया गया है, वीडियो में भी दिया गया है। अगर 18 ना हो तब आप 17 लगाइएगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपका 18 ही इस समय मान्य होगा। क्वेश्चन नंबर 102, फुटबॉल के मैच में कितने खिलाड़ी मैदान में खेलते हैं? तो ये 11 खिलाड़ी हो जाएंगे। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, फुटबॉल के एक मैच में कितने खिलाड़ी बदले जा सकते हैं? तो ये तीन खिलाड़ी बदले जा सकते हैं। तो वीडियो को एक से दो बार अवश्य पढ़िएगा, लेकिन हेडफोन लगाइएगा या फिर फुल वॉल्यूम में चलाइएगा, उसको ध्यान से सुनते जाइएगा, जिससे आपके माइंड में क्वेश्चन पूरी तरीके से फिट हो जाए। कब तक के लिए? एग्जाम तक के लिए, ठीक है। इतनी मेहनत आप कर दीजिए, क्योंकि इतने दिनों से आप मेहनत कर रहे हैं, बस थोड़ी सी मेहनत की ज़रूरत है। बस थोड़ी सी मेहनत आपको एक सेट कंफर्म कराएगी और सहायक अध्यापक का जो पद होता है इंटर कॉलेज में, वह आपको प्राप्त होगा। तो नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।